आज बड़ी होशी का दिन है क्योंकि पाकिस्तान का कानून इतना मस्बूत हो गया है कि बड़ी-बड़ी मगर्मत जेलों में डाले जा रही है पहले हम ये सूच भी नहीं सकते थे जो लोग नेप का मजा कुड़ाती थे कानून का मजा कुड़ाती थे पाक पूच को गाल्या देते थे वो कान कूल कर सुन लो अब ये नया पाकिस्तान है हम इसमें किसी का पत्माशी नहीं मानते पाकिस्तान एक मजबूत रियासत बनने जा रहा है पाकिस्तान यो जो भी हो रहा है बिल्कुल टेक हो रहा है ये जो ची ही मार रही है ये वही लोग है जो कभी हमारे बाग पूच को गालिया देते हैं कभी हमारे कानून के उपर बूंगते हैं लेकिन पाकिस्तान यो हमारे सबसे बड़े गल्दी ये है कि जब हमारा कानून एक बड़े छोड को गसीड़ता है तो हमारे घरीब सोड को बराते हैं क्यों निकलते हैं हमें ये बागल पन चोलना पड़ेगा सतर साल बाद हमारा कोई पूछने वाला पैदा हो गया है ये चोड तो पाकिस्तान को अपना जागिर समझते थे इनसे कोई पूछने वाला नहीं था पाकिस्तानियों सब कुछ अल्लाटी करेगा बिकर मत करो ये संतर साल काकन है लेकिन आल्ला का शुकर अदा करो कि आल्ला ने इस मुल्क को एक इमांदार हो कमरान दिया है कोई मुल्क आट मा में सूपर बोर नहीं बन तकता क्या वहादिर ने मलीशा को आट मा में कामयाब किया क्या तुर्की आट मा में कामयाब हुई अबर चेन हमारे सामने पड़ा है दस दस बिस बिस साल लगे है एक लोट हुई मुल्क ठीक करने में और मेरा दूसरा पेगाम इस रियासत की दुश्मनों के लिए पाकिसार को दबा करने वालो लोटने वालो इस रियासत को कंगार करने वालो अगर किसे ने इल्जाब लगाया कि छोडों को क्यों जीलों में डाल रहा है तो उसे कहना कि इमरान हान आया था तारीख याद रखी जी कि एक मर्द कलंदर था जिसका नम इम्रान हान था जब चलता था तो शीरों की तरह चलता था और जब भूलता था तो दिल को चुम लेता था चूटा इम्रान हान ना होगे है बर फुखतुर हुआ भुनिर वस्सला सब अपने नजरिये पास रखो हम अपने नजरिया रखते हैं